Hello friends, welcome to Soldier Academy. My name is mansingh maurya. दोस्तों, आज की पर्यावरण की ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि मैंने पर्यावरण के 30 बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर लिए हैं जो आपके आने वाले UP TET के एग्जाम में आपको जरूर जरूर मिलेंगे। तो चलिए इन सभी क्वेश्चनों का आंसर बहुत ही विस्तार से देखेंगे। वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। Thank you दोस्तों। चलिए, महान न्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? पहला क्वेश्चन है, महान न्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो वो करता है दोस्तों राष्ट्रपति, है ना। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। महान न्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो वो राष्ट्रपति करता है। तो महान न्यायवादी जिसको अंग्रेजी में अटॉर्नी जनरल बोलते हैं, उनको भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है दोस्तों? तो अनुच्छेद 76 में, है ना। अनुच्छेद 76 में भारत के महान न्यायवादी के पद के बारे में दिया गया है। और यहाँ पर राष्ट्रपति दिया है, तो राष्ट्रपति को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 52 में, किसमें दोस्तों? अनुच्छेद 52 में बताया गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। और दोस्तों अगर मैं बात करूं कि प्रधानमंत्री के लिए कौन सा अनुच्छेद है, तो प्रधानमंत्री के लिए है अनुच्छेद 75, है ना। अनुच्छेद 75 में प्रधानमंत्री है, उपराष्ट्रपति के लिए अनुच्छेद 63 है और राष्ट्रपति के लिए अनुच्छेद 52 है और राज्यपाल के लिए अनुच्छेद 153 है। सब याद रखिएगा, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, पूछा जा सकता है। राष्ट्रपति अनुच्छेद 52, उपराष्ट्रपति 63, राज्यपाल 153 और प्रधानमंत्री 75, है ना। और खुद महान न्यायवादी को किसमें दिया गया है? अनुच्छेद 76 में, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, जीवाणु से होने वाला रोग है। जीवाणु से होने वाला रोग है, तो यह है दोस्तों यक्ष्मा रोग, है ना। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। जीवाणु से होने वाला जो रोग है दोस्तों यह है यक्ष्मा रोग। समझिएगा दोस्तों, आपने एक सामान्य रोग का नाम सुना होगा टीबी, है ना। टीबी को ही यक्ष्मा रोग के नाम से जाना जाता है। देखिए टीबी जो रोग है दोस्तों उसका बहुत सारा नाम है। पहला नाम समझिएगा, टीबी को ट्यूबरकुलोसिस रोग के नाम से जाना जाता है क्योंकि टीबी के लिए जो जीवाणु जिम्मेदार है उसका नाम है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। क्या मैंने बोला? टीबी के लिए जो जीवाणु जिम्मेदार है दोस्तों उसका नाम क्या है? माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। इसीलिए टीबी को ट्यूबरकुलोसिस भी बोला जाता है। तो टीबी का बहुत सारा नाम है, टीबी यक्षमा रोग, तपेदिक रोग, काक रोग, है ना, राज्य क्षमा रोग, बहुत रोगों के नाम से बोला जाता है। कौन कौन सा मैंने बोला टीबी को? यक्षमा रोग, राज्य क्षमा रोग, है ना, राज्य क्षमा रोग। उसके बाद टीबी को तपेदिक बोला जाता है, है ना, तपेदिक। उसके बाद काक रोग बोला जाता है। कौन सा रोग दोस्तों? काक रोग, काक रोग, है ना, काक रोग भी टीबी को बोला जाता है। और टीबी किससे होता है दोस्तों? तो माइक्रोबैक्टीरियम नामक जीवाणु से, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु से होता है। और यहाँ पर दिया गया है दोस्तों स्वाइन फ्लू के बारे में। तो स्वाइन फ्लू के बारे में भी थोड़ा सा जानेंगे। यह वायरस से होने वाली बीमारी है और इसके लिए जो जिम्मेदार वायरस है इसका नाम है एच वन एन वन। कौन सा? एच वन एन वन, है ना, एच वन एन वन। यह स्वाइन फ्लू के लिए जिम्मेदार वायरस का नाम है। और एड्स के लिए तो सभी जानते होंगे एच आई वी, है ना। एच आई वी किसके लिए जिम्मेदार है? एड्स के लिए जिम्मेदार वायरस का नाम एच आई वी, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, रेड रिबन का संबंध किससे है? रेड रिबन का संबंध किससे है? तो दोस्तों ऑप्शन ए दिया है एड्स रोगी से, बी दिया है एड्स रोग के जागरूकता अभियान से, सी दिया है फैशन से और डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो समझिएगा, रेड रिबन का संबंध एड्स रोगी से न होकर के किससे है? एड्स रोग के जागरूकता अभियान से। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। रेड रिबन का संबंध है दोस्तों एड्स रोग के जागरूकता अभियान से। रेड रिबन का संबंध किससे है? एड्स रोग के जागरूकता अभियान से। और एड्स होता है वायरस से और वायरस का नाम है एच आई वी। अभी, अभी हमने पहले क्वेश्चन में इसको डिस्कस किया था, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार है? निम्नलिखित में से कौन सी गैस वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार है? तो ऑप्शन ए दे दिया है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, बी दिया है मीथेन और सी दिया है कार्बन डाइऑक्साइड और डी दिया है सभी, है ना, यह सभी। तो देखिए दोस्तों, वैश्विक तापन के लिए जो जिम्मेदार गैस है वह कौन सी होगी? तो यह तीनों वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार हैं, है ना। क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी जिम्मेदार है, मीथेन भी जिम्मेदार है और कार्बन डाइऑक्साइड तो प्रमुख रूप से जिम्मेदार गैस होती है। तो यह सभी गैसें वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार होती हैं। अब वैश्विक तापन क्या होता है थोड़ा सा यह भी समझिएगा। देखिए, पृथ्वी का औसत तापमान होता है दोस्तों 15 डिग्री सेल्सियस, है ना। पृथ्वी का जो तापमान है वह कितने डिग्री सेल्सियस होता है? 15 डिग्री सेल्सियस। अगर पृथ्वी का औसत तापमान 15 डिग्री सेल्सियस से बढ़कर 16, 17, 18 ऐसे होने लगे तो उसी को हम कहते हैं कि वैश्विक तापन में वृद्धि हो गई है। और यह जो सभी गैसें यहाँ पर दिया गया है, Chlorofluorocarbon, methane, carbon dioxide, यह सभी गैसें वैश्विक तापन में वृद्धि करने का काम करती हैं। इन्हीं गैसों को ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है, है ना। कौन कौन सी होती हैं ग्रीन हाउस गैसें? तो chlorofluorocarbon, methane, carbon dioxide, nitrous oxide, है ना, नाइट्रस ऑक्साइड है दोस्तों। उसके बाद ओजोन है, उसके बाद जलवाष्प है। यह सभी गैसें कैसी हैं? ग्रीन हाउस गैसें हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान अवस्थित है। तो ये कहाँ अवस्थित है दोस्तों? तो यह है इंग्लैंड में। स्टैटिक डाटा है, याद रखिएगा। विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान कहाँ स्थित है? तो इंग्लैंड में स्थित है, याद रखिएगा, है ना। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन प्रदूषक संकेतक है? बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है यह, बार बार क्वेश्चन यह आता है एग्जामों में कि निम्नलिखित में से कौन प्रदूषक संकेतक है? तो वह है दोस्तों लाइकेन। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। दोस्तों लाइकेन अगर कहीं लुप्त होने लगे तो यह अनुमान लगाया जाता है कि वहां पर वातावरण में प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, और जहां पर वायु प्रदूषण बढ़ता नजर आता है वहां पर लाइकेन विलुप्त होने लगते हैं, लाइकेन गायब होने लगते हैं। और दोस्तों लाइकेन है क्या? तो यह शैवाल और कवक के बीच में कड़ी का काम करता है, इसीलिए लाइकेन को सहसंयोजी कहा जाता है। लाइकेन को क्या बोला जाता है? सहसंयोजी, सहसंयोजी सॉरी सहजीवी बोलेंगे, सहसंयोजी नहीं बोलेंगे, सहजीवी बोलेंगे, सहजीवी, है ना। लाइकेन को बोला जाता है सहजीवी। शैवाल और कवक के बीच की कड़ी भी इसको बोला जाता है, याद रखिएगा। तो निम्नलिखित में से कौन प्रदूषक संकेतक है? तो वह है दोस्तों लाइकेन। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित यौगिक का नाम है। भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित यौगिक का नाम है तो वह दोस्तों मिथाइल आइसोसाइनेट। ऑप्शन सी दिया है और ऑप्शन सी राइट है, मिथाइल आइसोसाइनेट भोपाल गैस त्रासदी में स्रावित गैस का नाम है, यौगिक का नाम है। दोस्तों भोपाल गैस त्रासदी बहुत बार एग्जामों में आता है। तो यह त्रासदी हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में, है ना। उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी हुई थी और इस गैस त्रासदी में लगभग पंद्रह सौ लोगों की मृत्यु हो गई थी और उसमें जिस गैस का स्रावण हुआ था उसका नाम है मिथाइल आइसोसाइनेट। इसको शॉर्ट में दोस्तों एम आई सी भी बोला जाता है, मिथाइल आइसोसाइनेट, याद रखिएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लोकसभा अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता है? लोकसभा अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता है? तो वो दिलाता है दोस्तों कोई नहीं। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। देखिए, जो लोकसभा का अध्यक्ष स्पीकर होता है वह पहले ही लोकसभा के सदस्य के रूप में शपथ ले लिया रहता है। समझिएगा, लोकसभा के सदस्य के रूप में पहले ही लोकसभा अध्यक्ष शपथ ले लिया रहता है, इसीलिए जब उसका लोकसभा अध्यक्ष के रूप में निर्वाचन होता है तो उसको शपथ कोई नहीं दिलाता, है ना। तो इसमें ऑप्शन कौन सा सही होगा? डी वाला। उसको लोकसभा अध्यक्ष को शपथ क्यों नहीं दिला, कोई नहीं दिलाता? क्योंकि वह पहले ही लोकसभा के सदस्य के रूप में शपथ ले लिया रहता है, याद रखिएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है निम्न, अगला क्वेश्चन है नदी में जल प्रदूषण के निर्धारण के लिए किस की घुली हुई मात्रा मापी जाती है? नदी में जल प्रदूषण के निर्धारण के लिए किस की घुली हुई मात्रा मापी जाती है? तो मापी जाती है दोस्तों ऑक्सीजन की, है ना। नदियों के जल में अगर ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है मापने पर तो यह बोला जाएगा कि नदियों का जल प्रदूषित हो गया है, क्योंकि आपको पता है कि नदियों में बहुत सारे छोटे बड़े जीव जंतु निवास करते हैं। अगर नदियों के जल में ऑक्सीजन की मात्रा कम घुली हुई रहेगी तो उनको ऑक्सीजन ग्रहण करने में समस्या होगी, क्योंकि वह जल में ही घुला हुआ ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं नदियों के जीव जंतु। और अगर ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी तो उनकी मृत्यु होने लगेगी। और दोस्तों तो इसीलिए ऑक्सी नदियों के जल में ऑक्सीजन की मात्रा निरंतर मापी जाती है। और इसी मापन को क्या बोला जाता है दोस्तों? तो बीओडी बोला जाता है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, है ना। बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, नदियों में ऑक्सीजन को मापना होगा, है ना। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा, ऑक्सीजन की मात्रा नदियों के जल में मापी जाती है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोटर वाहनों से निकलने वाले निम्न में से कौन सी सी एक प्रमुख प्रदूषक गैस है? मोटर वाहनों में से निकलने वाले निम्न में से कौन सी एक प्रमुख प्रदूषक गैस है? तो वह है दोस्तों कार्बन मोनोऑक्साइड। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। जो दोस्तों वाहन निकलते हैं, चलते हैं, उनमें से कार्बन मोनोऑक्साइड सर्वाधिक मात्रा में निकलती है और वह एक प्रमुख प्रदूषक गैस है। अगर मानव के रक्त में कार्बन मोनोऑक्साइड गैस पहुंच जाए तो मानव की मृत्यु भी हो जाती है। बहुत ही खतरनाक गैस होती है कार्बन मोनोऑक्साइड, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक हैं। यहाँ पर शब्दों में ध्यान दीजिएगा, भूमिगत जल को प्रदूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक हैं। अजैविक मतलब जिसमें जीवन ना हो। तो ऑप्शन ए दिया है जीवाणु, जिसमें जीवन होता है, बी दिया है वायरस, या भी या तो वायरस भी एक तरह से बोलेंगे ना तो यह सजीव है ना यह निर्जीव है, क्योंकि वायरस जब वातावरण में रहता है तो यह निर्जीव के जैसा व्यवहार करता है, और जब मानव के शरीर में प्रवेश करता है तो यह सजीव हो जाता है। आर्सेनिक तो पूरा का पूरा अजैविक है, निर्जीव है, और जंतु तो सजीव है, जैविक है। तो दोस्तों भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक कौन है? तो वह है दोस्तों आर्सेनिक। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। दोस्तों जीवाणु, वायरस और जंतु भी भूमिगत जल को अनेक अनेक प्रकार से दूषित करते हैं, परंतु वह जैविक कारक होंगे न कि अजैविक। तो अजैविक में कौन सा आएगा? आर्सेनिक। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन माने जाते हैं? भारत में हरित क्रांति के जनक कौन माने जाते हैं? तो वो माने जाते हैं दोस्तों M S Swaminathan. Option B यहाँ पर राइट है। एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है। और विश्व में पूछ दे दोस्तों कि विश्व में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो नॉर्मन बोरलॉग को। विश्व में हरित क्रांति का जनक नॉर्मन बोरलॉग को माना जाता है। याद रखिएगा, कई बार यह क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है, है ना। और भारत में पूछा जाए तो M S Swaminathan, option B यहाँ पर राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है दोस्तों पांच जून को। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। आप इस क्वेश्चन को कई बार पढ़े होंगे, इसीलिए ज्यादा इस पर बात नहीं होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? तो ऑप्शन ए दिया है प्रत्यक्ष रूप से, बी दिया है अप्रत्यक्ष, सी दिया है प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष, और डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों, राष्ट्रपति के निर्वाचन का जो प्रक्रिया है यह अप्रत्यक्ष रूप से है, है ना। और अप्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। समझिएगा यहाँ पर, अगर किसी भी निर्वाचन में जनता वोट देने जाएगी, अगर किसी भी निर्वाचन में जनता वोट देने जाएगी या जनता भी निर्वाचन में भाग लेती है तो उसको बोला जाता है प्रत्यक्ष निर्वाचन। और ऐसा निर्वाचन जिसमें जनता प्रत्यक्ष यानी जनता वोट देने नहीं जाती, जनता प्रत्यक्ष रूप से अपना प्रतिनिधि नहीं चुनती, उसको कैसा निर्वाचन बोला जाता है? अप्रत्यक्ष निर्वाचन बोला जाता है। तो राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है दोस्तों? तो अप्रत्यक्ष रूप से, है ना।
राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे? अप्रत्यक्ष रूप से। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से प्राथमिक उत्पादक है। निम्नलिखित में से प्राथमिक उत्पादक है तो वह है दोस्तों पादप, पौधा, है ना। पौधे प्राथमिक उत्पादक होते हैं क्योंकि वह सूर्य के प्रकाश से अपना भोजन बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं, तो यह प्राथमिक उत्पादक है, है ना, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। बकरी क्या है दोस्तों? तो यह प्राथमिक उपभोक्ता है क्योंकि बकरी शाकाहारी होती है और जितने जीव जंतु शाकाहारी हैं वह सभी प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, है ना, प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। और, और पादप क्या है? तो यह प्राथमिक उत्पादक है। आपने पर्यावरण में खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल पढ़ा होगा तो आपको यह क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? तो ये अवस्थित है दोस्तों उड़ीसा में। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान उड़ीसा राज्य में अवस्थित है, स्थित है, याद रखिएगा, ऑप्शन सी राइट है। और एक दो मैं बता दूं आपको दोस्तों, देखिए यहाँ पर दिया गया है किसके बारे में, थोड़ा सा इसको भी जानेंगे। मध्य प्रदेश में कौन सा है दोस्तों? तो मध्य प्रदेश में है कान्हा किसली। मध्य प्रदेश में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? कान्हा किसली। उत्तराखंड में है दोस्तों जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। उत्तराखंड में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? उत्तराखंड में, है ना। और राजस्थान में है दोस्तों केवलादेव, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, पौधे और जंतुओं की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रकाशित करने के लिए आईयूसीएन ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक तैयार की है? तो ये तैयार की है दोस्तों red data book. Option B यहाँ पर राइट होगा। दोस्तों आईयूसीएन ने पृथ्वी पर जो पौधे और जो जंतु लुप्त होते जा रहे हैं, जिनकी जो प्रजाति है संकटग्रस्त हो गई है, उन्हीं की एक सूची बनाई है, एक पुस्तक बनाई है, जिसको क्या बोला जाता है? रेड डाटा पुस्तक। और रेड डाटा पुस्तक में किसका उल्लेख है? तो संकटग्रस्त पौधे और जीव जंतुओं की प्रजाति का, ठीक है। पौधों की भी प्रजाति रहेगी और जंतुओं की भी संकटग्रस्त प्रजाति रहेगी, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। पहले दिन से ही यह क्वेश्चन आपके सामने बार बार आ रहा है, इसलिए क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टेंट है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों एक सींग वाले गैंडे के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, याद रखिएगा। एक सींग वाले गैंडे के लिए कौन सा? काजीरंगा। और किस राज्य में है? तो दोस्तों असम में है ना।
असम में है काजीरंगा और एक सींग वाले गेंडे के लिए पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न नदियों में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती, है ना? निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती? तो सिंधु दोस्तों बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है, अरब सागर में गिरती है। तापती भी अरब सागर में, नर्मदा भी अरब सागर में और सुवर्ण रेखा गिरती है बंगाल की खाड़ी में। लेकिन देखिएगा हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती? तो मैंने बोला सिंधु भी गिरती है, नहीं गिरती है, तापती भी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती, कहाँ गिरती है? अरब सागर में। नर्मदा भी कहाँ पर? अरब सागर में। तो बंगाल की खाड़ी में एकमात्र यहाँ पर कौन सा दिया गया है? सुवर्ण रेखा। और जबकि क्वेश्चन पूछा गया नहीं गिरती, तो यह तीनों नदियां बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछना चाहिए था कि कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है, है ना? कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? तो ऑप्शन क्या सही हुआ होता? सुवर्ण रेखा। जबकि नहीं गिरती तो तीनों नदियां सिंधु, नर्मदा, तापती, यह तीनों कहाँ गिरती हैं? अरब सागर में। देखिए दोस्तों, अरब सागर में गिरने वाली नदियां पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं और उसमें कौन कौन सी नदी है मैं बता दूं यहाँ पर, थोड़ा एक ट्रिक याद रखिएगा, समानता। ट्रिक का नाम है समानता, समानता, है ना। मार्कर में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, नहीं चल रहा है सही से। समानता, है ना, समानता कौन कौन सा? तो समान स से सिंधु, मा से माही, न से नर्मदा और ता से तापती। यह सभी नदियां कहाँ गिरती हैं? अरब सागर में गिरती हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मानव पर्यावरण का घटक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन मानव पर्यावरण का घटक नहीं है? तो वह है दोस्तों धर्म, है ना। ऑप्शन यहाँ पर डी राइट हो जाएगा, धर्म मानव पर्यावरण का घटक नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट एक भाग है। माउंट एवरेस्ट किसका भाग है दोस्तों? तो यह है नेपाल का, है ना। माउंट एवरेस्ट भारत में नहीं है, कहाँ पर है? नेपाल में। विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट नेपाल में है, जिसकी ऊंचाई है 8,848 मीटर, है ना। 8,848 मीटर यह नेपाल में स्थित है और इसको नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। नाम याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है, सागर माथा के नाम से माउंट एवरेस्ट को नेपाल में जाना जाता है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, रिएक्टर पैमाने से तीव्रता मापी जाती है। रिएक्टर पैमाने से तीव्रता मापी जाती है किसकी? तो याद रखना है दोस्तों, भूकंप की। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। रिक्टर पैमाने से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विदेशिया किस राज्य का लोक नृत्य है? विदेशिया किस राज्य का लोक नृत्य है? तो यह दोस्तों बिहार का। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। विदेशिया बिहार का लोक नृत्य है। और यहीं पर बता दूं मैं उत्तर प्रदेश का, तो यह दोस्तों नौटंकी और रासलीला। उत्तर प्रदेश का कौन सा लोक नृत्य? नौटंकी, रासलीला, कथक। और झारखंड का है दोस्तों जाट जाटिन, है ना। झारखंड का जाट जाटिन। उड़ीसा का है उड़ीसी लोक नृत्य, है ना, याद रखिएगा। तो बिहार का लोक नृत्य कौन सा है? विदेशिया, याद रखिएगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के निकटतम ग्रह कौन सा है? सूर्य के निकटतम ग्रह कौन सा है? तो वह है दोस्तों बुध। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? बुध, है ना। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जल्दी जल्दी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाहन ईंधन में से किसको आजकल पर्यावरण स्नेही माना जाता है? यानी किसको पर्यावरण का मित्र माना जाता है? किस वाहन के ईंधन को, मतलब कौन सा ईंधन है जो वाहनों में प्रयोग होता है और उसको पर्यावरण का स्नेही माना जाता है, यानी पर्यावरण का मित्र माना जाता है? तो है दोस्तों संपीड़ित प्राकृतिक गैस। कौन सा? संपीड़ित प्राकृतिक गैस को क्या बोला जाता है? पर्यावरण का स्नेही माना जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा, संपीड़ित प्राकृतिक गैस को, है ना, जिसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं? सीएनजी बोलते हैं, सीएनजी, है ना। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस सीएनजी को पर्यावरण का स्नेही माना जाता है क्योंकि इससे सबसे कम प्रदूषण फैलता है हमारे वातावरण में, याद रखिएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी बीमारी दूषित जल पीने से फैलती है? कौन सी बीमारी दूषित जल पीने से फैलती है? तो वह है दोस्तों टाइफाइड, है ना। टाइफाइड को आंत का बुखार कहते हैं और यह दूषित जल पीने से फैलती है, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। देखिए दोस्तों, टाइफाइड को आंत का बुखार कहते हैं और टाइफाइड के लिए जो जीवाणु जिम्मेदार है उसका नाम है साल्मोनेला टाइफोसा।
टाइफाइड होने के लिए जो जीवाणु जिम्मेदार है उसका नाम है सालमोनेला टाइफोसा, है ना। और एनीमिया जो बी में दिया है, एनीमिया मानव के शरीर में रक्त की कमी को एनीमिया, एड्स आपको पता ही है एचआईवी वायरस से होता है। और टिटनस यह भी किससे होगा दोस्तों? तो यह भी जीवाणु से होगा टिटनस। और टिटनस कैसे होता है? तो अगर आपके शरीर में कहीं चोट लगी है और वह गंदे स्थानों से टच होगा, जैसे मल मूत्र से टच हो जाए, तो आपको टिटनेस हो जाएगा। और टिटनेस को एक और नाम से जानते हैं धनुष टंकार। कई बार यह एग्जामों में मैंने देखा है कि पूछा जाता है कि टिटनेस को और किस नाम से जाना जाता है, तो इसको जाना जाता है दोस्तों धनुष टंकार के नाम से, याद रखिएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जैव ऑक्सीजन मांग बीओडी किसके लिए माप मानक मापदंड है? जैव ऑक्सीजन मांग किसके लिए मानक मापदंड है? तो यह है दोस्तों नदियों में स्वच्छ जल की स्वच्छता के लिए, नदियों में नदियों के जल की स्वच्छता के लिए जो मानक मापदंड है उसको क्या बोलते हैं? बीओडी बोलते हैं, बायोकेम बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, है ना। नदियों के जल में ऑक्सीजन की माप करना ही यह होता है कि नदी का जल कितना स्वस्थ है। अभी हमने ऊपर बात की थी, तो इसका ऑप्शन ए राइट होगा, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सन उन्नीस सौ बानवे में सन उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित प्रथम पृथ्वी सम्मेलन किस शहर में आयोजित हुआ था? तो हुआ था दोस्तों रियो डी जेनेरियो में, है ना। ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में प्रथम पृथ्वी सम्मेलन किया गया था, जिसमें विश्व के पर्यावरण के मुद्दों को चर्चा में लाया गया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है? किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है? तो यह दोस्तों विटामिन के है ना, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। विटामिन के की कमी से मानव के शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनता। और विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? रतौंधी। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है बेरी बेरी। विटामिन डी की कमी से बच्चों में होने वाला रोग रिकेट्स। और वयस्कों में होने वाला रोग है दोस्तों ऑस्टियोमेलेशिया। बच्चों में विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो जाता है, जिससे बच्चों की हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं। और वयस्कों में जो रोग होता है विटामिन डी की कमी से, उसको बोला जाता है ऑस्टियोमेलेशिया, याद रखिएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन होगा यह।
भारतीय संविधान की अनुसूची 10 में दिया गया है, तो यह दिया गया है दोस्तों दल बदल, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। भारतीय संविधान के अनुसूची 10 में दिया गया है दल बदल, है ना। अगर कोई व्यक्ति दल बदल करता है तो उसी के लिए प्रावधान दिए गए हैं किसमें, अनुसूची 10 में, और यह लागू होते हैं राज नेताओं पर, है ना, राजनेताओं पर यह लागू होता है अनुसूची 10। और अनुसूची 10 में दल बदल का प्रावधान, बदलने का प्रावधान जो भी है वह किया गया है। और शपथ किसमें बताया गया है, तो शपथ के लिए अनुसूची 3 में, है ना, अनुसूची भारतीय संविधान के अनुसूची 3 में शपथ के बारे में प्रावधान किया गया है। अनुसूची 11 में नगर पंचायत और अनुसूची 12 में नगर पालिका, है ना, अनुसूची 12 में नगर पालिका, अनुसूची 11 में नगर ग्राम पंचायत और अनुसूची 10 में दल बदल और अनुसूची 3 में शपथ का प्रावधान किया गया है। तो ये आज टॉप 30 जो पर्यावरण के क्वेश्चन थे वो थे, आपने इसका विस्तार देखा होगा बहुत ही अच्छे से। चलिए कल के लिए आपसे एक सवाल पूछा जाएगा, जिसको आंसर आएगा वह कमेंट करके जरूर बताएगा, और जितना हो सके इस क्वेश्चन के लिए विस्तृत कमेंट करिएगा, और ज्यादा से ज्यादा विस्तृत कमेंट लिख करके करेंगे तो यह क्वेश्चन आपके लिए अमर हो जाएगा, कभी नहीं भूलेंगे अगर आ रहा होगा तो। गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? क्वेश्चन है गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है अमृतसर, बी है तलवंडी, सी है पंजाब और डी है चंडीगढ़। जिसको इस क्वेश्चन का आंसर आ रहा होगा वह कमेंट करके विस्तृत बताएगा, है ना दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो प्लीज शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करिए दोस्तों। Thank you, thank you so much, God bless you all.